एक बार पुनः स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पर। तो साथियों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे NCERT की पाठ्य पुस्तक कक्षा 8 विषय विज्ञान के चैप्टर संख्या 11 विद्युत धारा के रासायनिक प्रभाव। पाठ्य पुस्तक में जो चैप्टर के अंदर प्रश्न पूछे गए हैं उनका आज के इस वीडियो में हम सॉल्यूशन करने वाले हैं। तो ज़्यादा समय को व्यर्थ न करते हुए शुरू करते हैं अभ्यास प्रश्न। रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो रिक्त स्थानों की पूर्ति के बाद जो वाक्य इस प्रकार बनेंगे हम इस प्रकार लिखेंगे। पहला है, विद्युत चालन करने वाले अधिकांश द्रव अम्ल, क्षार और लवण के विलयन होते हैं। तो यहाँ पर रिक्त स्थान में अम्ल, क्षार और लवण लिखेंगे। अगला है, किसी विलयन के विद्युत धारा प्रवाहित होने पर रासायनिक प्रभाव उत्पन्न होता है। तो यहाँ रिक्त स्थान में रासायनिक लिखेंगे। अगला है, यदि कॉपर सल्फेट विलयन से विद्युत धारा प्रवाहित की जाए तो कॉपर की बैटरी के ऋण टर्मिनल से संयोजित प्लेट पर निक्षेपित होता है। तो रिक्त स्थान में ऋण लिखेंगे। अगला है, विद्युत धारा द्वारा किसी पदार्थ पर वांछित धातु की परत निक्षेपित करने की प्रक्रिया को विद्युत लेपन कहते हैं। तो यहाँ पर विद्युत लेपन रिक्त स्थान में भरेंगे। अगला प्रश्न है, जब किसी संपरीक्षित के स्वतंत्र सिरों को किसी विलयन में डुबोते हैं तो चुंबकीय सुई विक्षेपित होती है, क्या आप ऐसा होने के कारण की व्याख्या कर सकते हैं? तो आंसर में लिखेंगे, कपास सुई एक विक्षेपण दिखाती है जो यह निष्कर्ष निकालती है कि तार के माध्यम से धारा प्रवाहित हो रही है। जैसे ही परीक्षक के मुक्त सिरे घोल के अंदर डूब डूबे होते हैं, सर्किट पूरा हो जाता है। अगला प्रश्न है, ऐसे तीन द्रवों के नाम लिखिए जिनका परीक्षण चित्र में दर्शाए अनुसार करने पर चुंबकीय सुई विक्षेपित हो सके। तो आंसर लिखेंगे, अम्ल, क्षार और लवण के विलयन। अगला प्रश्न है, चित्र में दर्शाई गई व्यवस्था में बल्ब नहीं जलता, क्या आप संभावित कारणों की सूची बना सकते हैं? अपने उत्तर की व्याख्या कीजिए। तो आंसर लिखेंगे, बल्ब के न जलने की संभावना निम्नलिखित कारणों से हो सकती है। पहला, द्रव अचालक हो सकता है, इस स्थिति में सर्किट अधूरा है और करंट तरल से होकर नहीं गुजरता। दूसरा, विद्युत धारा कमजोर हो सकती है क्योंकि सर्किट ऐसे पदार्थ से बना है जो बिजली का संवाहक नहीं है या बिजली उत्पन्न करने के लिए बैटरी में पर्याप्त ऊर्जा नहीं है। अगला प्रश्न है, दो द्रवों ए तथा बी के विद्युत चालन की जांच करने के लिए एक संपरीक्षित का प्रयोग किया गया। यह देखा गया कि संपरीक्षित का द्रव बल्ब द्रव ए के लिए चमकीला दीप्त हुआ जबकि द्रव बी के लिए अत्यंत धीमा दीप्त हुआ। आप निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि इन चारों में से आंसर होगा द्रव ए द्रव बी से अच्छा चालक है। अगला प्रश्न है, क्या शुद्ध जल विद्युत का चालन करता है? यदि नहीं तो इसे चालन बनाने के लिए हम क्या कर सकते हैं? आंसर लिखेंगे, शुद्ध जल विद्युत का चालन नहीं कर सकता, इसको चालन बनाने के लिए इसमें कुछ बूंदें तनु सल्फ्यूरिक अम्ल की डालनी चाहिए।
अगला प्रश्न है, आग लगने के समय फायरमैन पानी के होज या पाइपों का उपयोग करने से पहले उस क्षेत्र की मुख्य विद्युत आपूर्ति को बंद कर देते हैं। व्याख्या कीजिए कि वे ऐसा क्यों करते हैं। तो आंसर लिखेंगे, आग लगने की स्थिति में फायरमैन पानी की नली का उपयोग करने से पहले क्षेत्र के लिए मुख्य विद्युत आपूर्ति बंद कर देते हैं, क्योंकि नली से छिड़का गया पानी बिजली का संचालन कर सकता है, जो बिजली के उपकरणों से के संपर्क में आ सकता है, जिससे बिजली गुजरने की संभावना बढ़ जाती है। वायर के माध्यम से इससे दलकल दमकल कर्मियों को नुकसान हो सकता है। अगला प्रश्न है, तटीय क्षेत्र में रहने वाला एक बालक अपने सपरीक्षित से पीने के पानी तथा समुद्र के पानी का परीक्षण करता है। वह देखता है कि समुद्र के पानी के लिए चुंबकीय सुई अधिक विक्षेप दर्शाती है। क्या आप इसके कारण की व्याख्या कर सकते हैं? आंसर लिखेंगे, समुद्र के पानी में लवणों की सघनता अधिक होती है, इसी कारण चुंबकीय सुई अधिक विक्षेपित होती है। अगला प्रश्न है, क्या तेज वर्षा के समय किसी लाइनमैन के लिए बाहरी मुख्य लाइन के विद्युत तारों की मरम्मत करना सुरक्षित होता है? व्याख्या कीजिए। ये सुरक्षित नहीं है क्योंकि वर्षा का जल विद्युत का चालक है, जिससे झटका लगने की संभावना बढ़ जाती है। अगला प्रश्न है, पहेली ने पूछा सुना था कि वर्षा का जल उतना ही शुद्ध है जितना कि आसुत जल, इसलिए उसने एक स्वच्छ कांच के बर्तन में कुछ वर्षा का जल एकत्रित करके संपरीक्षित से उसका परीक्षण किया। उसे यह देखकर आश्चर्य हुआ कि चुंबकीय सुई विशेष दर्शाती है, इसका क्या कारण हो सकता है? आंसर लिखेंगे, इस बात में सच यही सही तथ्य यह है कि वर्षा का जल आसुत जल की तरह ही शुद्ध होता है। आसुत जल लवणों से मुक्त होने के कारण हीन चालक होता है, लेकिन हवा के कुछ कण जब पानी के घुलते हैं तो इकट्ठा किया हुआ शुद्ध जल अशुद्ध हो जाता है। ये अशुद्धियाँ वर्षों के जल में घुल कर इसे विद्युत का चालक बना देती हैं। अगला प्रश्न है, अपने आसपास उपलब्ध विद्युत लेपी वस्तुओं की सूची बनाइए। तो आंसर में लिखेंगे, सूची इस प्रकार है, कार के कुछ भाग, स्नानघर की टोंटी, गैस बर्नर, साइकिल का हैंडल और पहिए की रिम। अगला प्रश्न है, जो प्रक्रिया आपने पाठ्य पुस्तक के क्रियाकलाप 14.7 में देखी वह कॉपर के संशोधन में उपयोग होती है। एक पतली शुद्ध कॉपर छड़ एवं एक अशुद्ध कॉपर की छड़ इलेक्ट्रोड के रूप में उपयोग की जाती है। कौन सा इलेक्ट्रोड बैटरी के धन टर्मिनल में संयोजित किया जाए, कारण भी लिखिए। तो आंसर लिखेंगे, जब कॉपर सल्फेट विद्युत में विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है तो कॉपर सल्फेट कॉपर सल्फेट में नियोजित होता है। स्वतंत्र कॉपर बैटरी के ऋण टर्मिनल से संयोजित इलेक्ट्रोड की ओर आकर्षित होता है तथा उस पर निक्षेपित हो जाता है। इसलिए अशुद्ध कॉपर की छड़ को धन टर्मिनल के साथ संयोजित किया जाना चाहिए, क्योंकि यही धन टर्मिनल जुड़ा शुद्ध कॉपर इलेक्ट्रोड विलयन में धार कॉपर की आपूर्ति करता है। तो साथियों, इस प्रकार यह चैप्टर यहाँ पर कंप्लीट कंप्लीट होता है। यदि आपको इसका Pdf download करना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहाँ से आप इसको इजीली download कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को जरूर Subscribe करें। मिलते हैं एक अन्य चैप्टर के सॉल्यूशन के साथ।